Himachal प्रदेश की सुक्खू सरकार सोमवार को धर्मशाला में अपने कार्यकाल का एक वर्ष पूरा होने का जश्न मनाएगी। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और प्रदेश मामलों के प्रभारी राजीव शुक्ला समारोह में मौजूद रहेंगे। राष्ट्रीय महासचिव Priyanka Gandhi के आने पर संशय बना हुआ है। तेलंगाना के मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी शुक्ला समेत कई बड़े नेता, कई बड़े नेताओं को इसमें निमंत्रण दिया गया है। मंच पर मुख्यमंत्री के अलावा 125 कुर्सियाँ लगाई जा रही है, जहाँ पर कैबिनेट मंत्री समेत अन्य के बैठने की व्यवस्था रहेगी। पुलिस मैदान धर्मशाला में पच्चीस हजार से अधिक लोगों के बैठने का इंतजाम किया गया है। भीड़ जुटाने के लिए करीब एक हजार बसें लगाई जाएँगी। सरकार के सभी मंत्री, मुख्य संसदीय सचिव और कांग्रेस विधायक भी समारोह का हिस्सा बनेंगे। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के गृह विधानसभा क्षेत्र नादौन से होकर जाने वाले सभी पार्टी कार्यकर्ताओं का स्थानीय ब्लॉक इकाई स्वागत भी करेगी।
Himachal प्रदेश में कांग्रेस सरकार के कार्यकाल का एक साल पूरा होने जा रहा है। इस कार्यकाल के पूरा होने पर सरकार जश्न मना रही है और ये जश्न धर्मशाला के पुलिस मैदान में मनाया जा रहा है, जहाँ पर हजारों की तादाद में लोगों के आने की संभावनाएँ बताई गई हैं। आप देख सकते हैं कि धर्मशाला को किस तरह से दुल्हन की तरह सजा दिया गया है। शहीद स्मारक से लेकर के पुलिस मैदान तक हर तरफ कांग्रेस के झंडे और बड़े-बड़े बैनर देखने को मिल रहे हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर व्यवस्था परिवर्तन का एक साल ये भी बताया गया है और बड़े-बड़े गेट इसी तरह लगाए गए हैं, क्योंकि ये धर्मशाला से कांगड़ा जाने वाली सड़क है। इस सड़क पर कल यानी कि 11 दिसंबर को एक बड़ा रोड शो निकाला जाएगा, जिस रोड शो में मुख्यमंत्री और उनके सभी मंत्री व सभी विधायक मौजूद रहेंगे, कार्यकर्ता भी इस रोड शो में मौजूद रहेंगे। साथ ही साथ अभी दिल्ली से जो केंद्र है, केंद्र से बड़े चेहरों के आने की भी उम्मीद जो है वो बरकरार है। लेकिन देखना ये होगा कि कौन से बड़े चेहरे जो हैं वो इस रोड शो और जश्न के कार्यक्रम में शामिल होते हैं। फिलहाल 16,000 के करीब जो है यहाँ पर कुर्सियां लगा दी गई हैं और कार्यकर्ताओं के आने का इंतजार है। कल सुबह 8 बजे से कार्यकर्ताओं की भीड़ जो है वो जुटना शुरू हो जाएगी, लेकिन ये तो कल पता तब चलेगा जब पूरा मैदान भर जाएगा, या मैदान भरता है या उसमें कमी रह जाती है, ये कल का दिन बताएगा कि कितनी भीड़ जो है वो सरकार के जश्न में भाग ले रही है। वहीं अगर पुलिस की बात की जाए तो सुरक्षा बल कड़ा कर दिया गया है, काफी पुलिस बल जो है वो तैनात किया गया है, हर चप्पे चप्पे पर पुलिस बल तैनात है और ड्रोन की मदद ली जा रही है। सर्विलेंस के लिए ड्रोन का इस्तेमाल किया जाएगा, सीसीटीवी का इस्तेमाल जो है किया जाएगा। पार्किंग की व्यवस्थाएं सुचारू रूप से चलें। जोरावर स्टेडियम में पार्किंग बनाई गई है, दाड़ी मैदान को पार्किंग के लिए बनाया गया है, डीसी की पार्किंग जो है, डीसी कार्यालय की पार्किंग है, वहां पर भी गाड़ियां पार्क होंगी, लेकिन कोई भी गाड़ी जो है वो सड़क के किनारे खड़ी नहीं होगी। धर्मशाला से कैमरामैन अनुज शर्मा के साथ मनोज धीमान, Khabrain Abhi Tak.